नमस्कार दोस्तों, वन इंडिया में आप सभी का स्वागत है। इंडियन प्रीमियर लीग के 13वें सीजन के 36वें मुकाबले में किंग्स इलेवन पंजाब का सामना मजबूत मुंबई इंडियंस के खिलाफ दुबई के मैदान पर हुआ। इस मैच में मुंबई के कप्तान रोहित शर्मा ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया और डिकॉक के अर्धशतक के दम पर 20 ओवर में 6 विकेट खोकर 176 रन बनाए। इस तरीके से पंजाब के सामने जीत के लिए 177 रनों का लक्ष्य था, लेकिन KL Rahul की टीम ने 20 ओवर में 6 विकेट खोकर 176 रन बनाए और मैच टाई हो गया। स्कोर बराबर होने के बाद दोनों टीमों के बीच Super Over खेला गया, लेकिन हैरान कर देने वाली बात यह रही कि दोनों टीमें Super Over में 5-5 रन बना सकी और Super Over भी टाई हो गया। ऐसे में मैच का नतीजा निकालने के लिए फिर से Super Over हुआ और मुंबई ने 11 रन बनाए। वहीं पंजाब की टीम ने दूसरे ओवर में 15 रन बनाकर मैच आसानी से जीत लिया। मुंबई इंडियंस की तरफ से पहला Super Over करने जसप्रीत बुमराह आए थे। पंजाब की तरफ से KL Rahul और निकोलस पूरन ने बल्लेबाजी का जिम्मा संभाला था। बुमराह ने दोनों बल्लेबाजों को बांधे रखा और सिर्फ 5 रन दिए। मुंबई को जीत के लिए सिर्फ 6 रन बनाने थे, लेकिन मोहम्मद शमी किंग्स इलेवन पंजाब की तरफ से गेंदबाजी करने आए और ऐसी गेंदबाजी की कि रोहित शर्मा और क्विंटन डिकॉक 6 रन भी नहीं बना सके और आखिरी गेंद पर 2 रन चुराने की कोशिश में क्विंटन डिकॉक रन आउट हो गए। इसके बाद दूसरे Super Over में क्रिस जॉर्डन की गेंदबाजी के सामने पोलार्ड और पांड्या ने 11 रन बटोरे। वहीं किंग्स इलेवन पंजाब की तरफ से Chris Gayle ने पहली गेंद पर छक्का जड़कर एक तरीके से पंजाब की जीत पक्की कर दी थी। इसके बाद Mayank Agarwal ने 2 और चौके ठोककर पंजाब को एक ऐतिहासिक और यादगार जीत दिला दी। आपको बता दें इस मुकाबले में आपको बता दें इस मुकाबले में शानदार बल्लेबाजी के लिए KL Rahul को प्लेयर ऑफ द मैच का अवार्ड दिया गया। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। तमाम स्पोर्ट्स अपडेट के लिए बने रहें वन इंडिया के साथ।